Hey guys, welcome to abhi techno. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि godzilla vs kong में जीता कौन, क्योंकि आप शायद थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हैं मूवी देखने के बाद, क्योंकि मेका godzilla के सामने तो कोई और ही ज़्यादा इफेक्टिव दिख रहा था। तो इन सब चीज़ों का आंसर मिलने वाला है आज के वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा। तो हमें godzilla और kong के बीच में फाइट के तीन राउंड दिखाए गए हैं। हम एक एक करके तीनों राउंड का एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों हम देखते हैं कि पहला राउंड होता है समुद्र के बीच में। समुद्र यानी कि जहाँ पर जहाज़ से गॉड kong को लेके जा रहे होते हैं, वहाँ पे अचानक से godzilla दिखता है और यहाँ इन दोनों के बीच में बहुत भयंकर फाइट होती है। यहाँ पर ह्यूमंस भी साथ देने की कोशिश करते हैं kong की, और godzilla के ऊपर बहुत सारे मिसाइल से अटैक करते हैं, लेकिन फिर भी godzilla को कुछ नहीं होता, उल्टा वो kong को पानी के अंदर ले जाता है। और हमें यहाँ पर दिखता है कि kong सांस लेने में तकलीफ हो रही है, लेकिन यहाँ पर किसी तरह से ह्यूमंस और मिसाइल्स अटैक करते हैं और किसी तरह से kong बाहर आ जाता है। यहाँ पर kong की जान बचती है। यहाँ पर godzilla बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाता है पानी के अंदर, क्योंकि वो पानी के अंदर सांस ले सकता है और पानी के अंदर बहुत ज़्यादा वो रहता है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि पहला राउंड ऑब्वियसली godzilla जीता, क्योंकि यहाँ पर kong को और सारे ह्यूमंस को मरने की एक्टिंग करनी पड़ी। अगर वो मरने की एक्टिंग नहीं करते तो godzilla वापस से आता और इन्हें मार ही देता, क्योंकि godzilla बहुत ज़्यादा गुस्से में है। और क्यों गुस्से में है वो मैं स्पॉइल नहीं करूँगा, वो आपको मूवी देखी होगी तो आपको पता चल ही गया होगा। तो पहला राउंड तो दोस्तों आपको पता चल गया कि godzilla जीता था। अब दूसरे राउंड की बात कर लेते हैं। तो ये होता है हांगकांग में, यानी कि ज़मीन के ऊपर, पानी में नहीं होता ये वाला राउंड। और दोस्तों क्या ही लाइटिंग है इस सीन में, क्या ही कोरियोग्राफी की गई है, बहुत अच्छा सीन है, बहुत अच्छे से डायरेक्शन ऑफ फोटोग्राफी पर ध्यान दिया गया है, क्या ही लाइटिंग है, बहुत अच्छी लाइटिंग देखने को मिलेगी आपको। और फाइटिंग देखने में आपको गूज बम्प आने वाले हैं, जिस तरह से बैकग्राउंड म्यूजिक और फाइटिंग के सीन दिखाए गए हैं। तो दूसरे राउंड की बात कर लेते हैं अब हम। तो ये फाइट होती है हांगकांग में, और यहाँ पर हम क्लियरली देख सकते हैं कि kong जो है अपनी कुल्हाड़ी लेके आया होता है, एक्स लेके आया होता है, और उस एक्स की वजह से वो godzilla के एटॉमिक ब्रीथ से बच जाता है, क्योंकि एटॉमिक ब्रीथ के सामने तो kong नहीं बच पाता। एटॉमिक ब्रीथ बहुत ज़्यादा पावरफुल है, वो एक फूंक मारता है तो ज़मीन में छेद हो जाता है और होलो अर्थ तक वो फूंक पहुंच जाती है, इतना बड़ा छेद करती है। मतलब आप समझ सकते हैं कि एटॉमिक ब्रीथ बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है। तो यहाँ पर लेकिन किसी तरह से हम देखते हैं कि kong जो है अपनी कुल्हाड़ी से godzilla को हरा देता है। हरा देता है इसका मतलब कि गिरा देता है अपनी ट्रिक्स आजमा के, क्योंकि वो भी एक बंदर है और बंदर के अंदर दिमाग बहुत ज़्यादा होता है, ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आपने पहले ही फाइट में देखा उसने मरने की एक्टिंग की। तो इससे यहाँ पर वो किसी तरह अपना ट्रिक करता है, दिमाग लगाता है और godzilla को दूसरे राउंड में गिरा देता है। तो हम कह सकते हैं कि दूसरा राउंड जो होता है वो kong जीतता है। तो आपने देखा कि दूसरा राउंड किस तरह से kong जीत गया, लेकिन आपको इस बात पर भी ध्यान देना होगा कि kong के पास जो एक्स थी वो एनर्जी से भरपूर थी दूसरे राउंड में, उसमें बहुत सारी एनर्जी थी। लेकिन हम देखते हैं कि तीसरा राउंड जब शुरू होने वाला होता है उससे पहले उसकी एक्स की सारी एनर्जी चली जाती है। अब वो चार्ज नहीं होता है एक्स, इसलिए कुल्हाड़ी एक सिंपल कुल्हाड़ी बन जाती है और बहुत ज़्यादा पावरफुल नहीं रहती है। इसलिए हम तीसरा राउंड देखते हैं कि godzilla vs kong के सामने बहुत खतरनाक फाइटिंग होती है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि kong थोड़ा सा थक गया है। थक इसलिए गया है क्योंकि godzilla अभी छोड़ नहीं रहा है, फूंक मार रहा है एटॉमिक ब्रीथ से, और kong की पीठ भी जल जाती है। इसलिए हम देखते हैं यहाँ पर kong थोड़ा थोड़ा सा वनरेबल हो जाता है। वनरेबल मतलब कि थोड़ा सा मतलब ऐसे शिकार हो सकता है उसका, इसलिए मतलब थोड़ा घबरा जाता है, थोड़ा वीक हो जाता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि godzilla जाके पाँव रख देता है kong की छाती पर, मतलब अब यहाँ पर सीधा का सीधा उसके हृदय यानी कि दिल पर अटैक कर रहा है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि kong को थोड़ी तकलीफ होती है खड़े होने में, उसका हाथ भी टूट जाता है इसी सब फाइटिंग में। godzilla बहुत खतरनाक अटैक करता है और यहाँ पर हमें क्लियरली दिखता है कि godzilla बहुत ज़्यादा पावरफुल है एज़ कंपेयर टू kong, क्योंकि kong के पास अभी एक्स जो है, कुल्हाड़ी जो है, वो ज़्यादा पावरफुल नहीं है, क्योंकि वो चार्ज नहीं है, डिस्चार्ज हो गई है। तो यहाँ पर हम देखते हैं तीसरा राउंड जो होता है वो godzilla जीत जाता है। अब ये तीन राउंड ख़त्म होते हैं जिसमें godzilla दो राउंड जीतता है और kong एक राउंड जीतता है। तो इसका सिंपल सा आंसर यही है, इन दोनों की फ़ाइट की मैं अगर बात करूं तो godzilla जीता। डायरेक्टर ने साफ-साफ बता दिया है कि इन दोनों के बीच में godzilla पावरफुल है। और इसके बाद हम थोड़ी एंडिंग की बात कर लेते हैं।
अब एंडिंग में हम देखते हैं कि मेका godzilla आ गया है। अब kong तो वहाँ पे पड़ा हुआ है और धीरे धीरे उसके दिल की धड़कनें कम होती जा रही है, मतलब वो मर रहा है धीरे धीरे। अब यहाँ पर हम देखते हैं godzilla और मेका godzilla के बीच में लड़ाई होती है, तो क्लियरली यहाँ पर godzilla थोड़ा सा वीक दिखता है, बहुत ज़्यादा वीक दिखता है, क्योंकि मेका godzilla के पास चार्ज भी है और बहुत ज़्यादा वो पावरफुल है। अब यहाँ पर मेका godzilla हरा रहा होता है godzilla को और godzilla मरने वाला ही होता है, लेकिन हम देखते हैं कि किसी तरह से kong को ज़िंदा किया जाता है। अब ये किस तरह से किया जाता है वो मैं स्पॉइल नहीं करूँगा, आपको मूवी देखनी पड़ेगी। अगर आपने मूवी देखी है तो आपको पता है, क्योंकि मैं सबके लिए स्पॉइल नहीं करना चाहता। अब यहाँ पर देखते हैं हम kong वापस से अपनी कुल्हाड़ी लेके आता है, लेकिन कुल्हाड़ी में चार्ज नहीं होता है, कुल्हाड़ी सिंपल ही होती है। अब वो ट्राई करता है कि मेका godzilla को हरा दूँ, लेकिन सिंपल कुल्हाड़ी से वो नहीं हरा पाता और godzilla भी कुछ नहीं कर पाता। मेका godzilla अकेला kong और godzilla दोनों के ऊपर भारी पड़ता है। लेकिन हम देखते हैं कि godzilla यहाँ पर क्या करता है, एटॉमिक ब्रीथ छोड़ता है उसकी कुल्हाड़ी पर, और यहाँ पर kong की एक्स जो है, कुल्हाड़ी जो है, वो चार्ज हो जाती है। अब इससे वो मेका godzilla को ख़त्म कर देता है और किस तरह से फिनिश करता है वो तो दोस्तों आपको देखना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा जोरदार सीन है। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, आई होप आपको पसंद आया होगा और आपको पता भी चल गया होगा कि godzilla और kong में कौन ज़्यादा पावरफुल है। तो दोस्तों मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, फ्री है ऑफकोर्स, उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए और इस वीडियो को दोस्तों अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और हाँ, थैंक्स फॉर वॉचिंग।